Sir Admit Card कब आएंगे, तो 25-26 की डेट थी, लेकिन अभी आ चुके हैं। कैसे डाउनलोड करना है उसका एक नोटिफिकेशन आया हुआ है, एक शॉर्ट अभी हमने बनाया है, वो हमने अपलोड कर दिया, उसको देख लेना। तो डाउनलोड कैसे करना है, पूरी चार पांच ऑप्शन है उसके, पूरी डिटेल उस वीडियो में बताइए, आप वहां जाके देख सकते हो। तो वहां से तो आपका डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद में ये एक Admit Card मैंने डाउनलोड किए हैं, इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, वो आपको मैं पढ़ के सुना रहा हूँ। चाहे आप कितना भी क्यों ना पढ़ लो, अगर एग्जामिनेशन हॉल तक आप व्यवस्थित तरीके से नहीं पहुँचे तो आपके पढ़ाई पे पूरा ही पानी फिर जाएगा। छोटी-छोटी जो गलतियाँ आपकी वो कई बार इतनी भारी पड़ जाती है कि आपके लिए तो कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़े, उस परिवार पे बहुत फ़र्क पड़ेगा जिससे आप बिलोंग करते हैं। इसलिए रिक्वेस्ट है कि कोई आप गलती नहीं करें। अब मैं बताना चालू करता हूँ। सेंटर पे आप कम से कम दो से तीन घंटे पहले पहुँचे। कितने घंटे? दो से तीन घंटे। कोशिश ये करें कि आप तीन घंटे पहले पहुंच जाएं। एक दिन पहले अपने सेंटर का प्रॉपर पता कर लें और वहाँ पे जो आपका टाइम है, मान लो दस बजे का, तो आपको एक घंटे पहले एंट्री आपकी होगी, मतलब नौ बजे बाद में एंट्री नहीं होगी, ये आपको मान के चलना है। इन्होंने साफ सुथरा ये लिखा है। इसका मतलब आपको आठ बजे, साढ़े सात बजे के आसपास अपने सेंटर पे पहुंच जाना है, ताकि किसी तरह की अव्यवस्था नहीं हो, नकल नहीं हो। इसके लिए ये सब कुछ किया जा रहा है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में परीक्षा केंद्र पर आपको क्या-क्या लेके जाना है। आपको एक फ़ोटो लेके जानी है आपकी, तो आप दो फ़ोटो ले जा सकते हो उसकी जगह। अभी आपकी जो लेटेस्ट फ़ोटो है, पासपोर्ट साइज, इसकी साइज़ दी गई है, दी गई है टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की, two point five into two point five C M. इसकी आप जो है फ़ोटो लेके जाएंगे। वो फ़ोटो आपको उस तरीके की नहीं लेके जानी है जिस तरीके की फ़ोटो मर्ज करके डम्मी कैंडिडेट लेके जाते हैं। अक्सर ऐसा एग्जाम में होता है। साफ सुथरा इन्होंने बोला है कि आपकी ओरिजिनल फ़ोटो ले जानी है। अगर आपकी हिम्मत है परीक्षा देने की तो आप ओरिजिनल लेके जाना, इधर उधर का मैनिपुलेशन वाला काम नहीं करना। साफ सुथरे शब्दों में लिखा हुआ है, इसलिए ध्यान रखना है। कई बच्चे मैंने देखे हैं पिछले तेरह साल के अंदर कि Admit Card को पढ़ते ही नहीं है और वहाँ सेंटर पे जाने के बाद में दुकानें ढूंढते हैं फ़ोटो की कि मेरे को यहाँ फ़ोटो मांग रहे हैं, मुझे पता ही नहीं था। क्योंकि ये जो मैं बता रहा हूँ ये आपका टाइम ख़राब करना मेरे लिए ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ये तो इसके ऊपर लिखा हुआ है। फिर भी ऐसे बहुत सारे बच्चे इसको पढ़ते नहीं और वहाँ सेंटर के ऊपर घूमते हैं इधर उधर। इसलिए आपको फ़ोटो लेके जानी है, पहचान पत्र लेके जाना है और वो आपका केवल और केवल आधार कार्ड माना जाएगा। आधार कार्ड में भी क्या होना चाहिए, उस पे आधार कार्ड पे जन्मतिथि का अंकन होना आवश्यक है। डेट ऑफ बर्थ आपकी आधार कार्ड पे होनी चाहिए। आई बात समझ में? उसकी फ़ोटो भी अपडेट होनी चाहिए, पुरानी नहीं होनी चाहिए। लेकिन अभी आपकी फ़ोटो अपडेट होगी नहीं, इसलिए जो भी हो उससे काम चला लेना। अगर कोई विशेष केस हो गया तो ही आपके दूसरे जो डॉक्यूमेंट्स है वो चेक किए जाएंगे। मतलब आधार कार्ड ही मेन है। अगर कोई विशेष केस हुआ तो passport, PAN card, driving licence, मतदाता पहचान पत्र, इनको कंसिडर किया जा सकता है अगर कोई विशेष केस हुआ तो। अदरवाइज आधार कार्ड ही मेन है। यदि किसी बच्चे की मान लो कि आधार कार्ड की फ़ोटो अपडेट नहीं है, आठवीं क्लास वाली अभी लगा रखी है जो कि वो खुद भी नहीं पहचान पा रहा है, और क्योंकि अब दो दिन में वो अपडेट होगी नहीं, ऐसा बच्चा ये एडिशनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाए ताकि उसको किसी तरीके की वहाँ समस्या नहीं आए। नेक्स्ट, आप जब सेंटर पे अंदर जाओगे तो हर एक चीज़ अच्छी तरीके से चेक की जाएगी और बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ये डम्मी कैंडिडेट नहीं है, ओरिजिनल है। उसके बाद में आपको अंदर अलाउ किया जाएगा। अब इन्होंने साफ सुथरा लिखा है, सुबह भी मैंने बताया, मुझे इस चीज़ का डर लगता है। आपके लिए हो सकता है आपके साथ ऐसा नहीं हो, लेकिन हम इस एजुकेशन लाइन से जुड़े हुए हैं। कई पेरेंट्स को मैंने गिड़गिड़ाते हुए देखा है कि सर मेरे बच्चे ने हमारे बिना बताए इस तरीके का काम कर लिया और आज बच्चा हमारा जो है जेल काट रहा है या फिर कोर्ट के चक्कर लगा रहा है। मुझे सबसे ज़्यादा बच्चों का इसी से डर लगता है, क्योंकि जब बच्चे की नौकरी नहीं लगती तो उसको लगता है कि ये वाला तरीका ठीक है, मैं मामा जी से बात करके सेटलमेंट कर लेता हूँ। इन्होंने साफ सुथरा लिखा है कि परीक्षाओं के संबंध में विभिन्न सोशल मीडिया पर या फिर इंडिविजुअल कहीं कोई पर भी आपको भ्रामक प्रचार कर रहा है और आपको बेवकूफ बना रहा है या इधर उधर का सेटलमेंट की बात कर रहा है, तो आपको बच के रहना और पुलिस को जानकारी देनी है। यदि कोई पकड़ में आ गया तो 10 लाख से लेके 10 करोड़ तक का तो आर्थिक जुर्माना है। इसके बाद में खाली पैसों से नहीं, बाद में सजा है 10 साल से लेके आजीवन कारावास तक। आप ध्यान रखना, पेपर आउट होने की वजह से इस पिछली सरकार में बहुत सारे ऐसे केस हुए, पूरे देश में पेपर आउट के बड़े केस होते हैं, उससे पहले सरकारें आई उनमें भी हुआ, लेकिन इस बार सरकार इस मैटर को लेके बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। किसी भी तरीके की आपको रिस्क नहीं उठानी है, ध्यान रखना इस बात का। आगे ये तो हो गई आपको सजा वाला काम। दूसरा, पांच विकल्प आएंगे, पांच ऑप्शन, अगर चार नहीं आ रहा है तो पांचवा ई जो है आपको भर के आना है, खाली नहीं छोड़ना है। बार बार बताया जा रहा है कि अगर खाली छोड़ दोगे तो आपके अगर 10% से ज़्यादा खाली छोड़ दिए तो आप एग्जाम के लिए जो है डिसक्वालीफाई माने जाओगे, अयोग्य माने जाओगे। और अगर 10 परसेंट से कम है तो वन बाई थर्ड आपका हर क्वेश्चन का कट जाएगा। इसलिए आपको इसका ध्यान रखना है, कोई भी गड़बड़ आपको नहीं करनी है। ड्रेस कोड क्या है, इसका अलग से मैं वीडियो बना के डाल दूंगा, उसको भी आपको फॉलो करना है। कानों में बालियां जो है ना, ये कई बार आजकल लड़ लड़कियों से ज़्यादा लड़कों की ये समस्या है बालियों वाली, तो ये भी ध्यान रखना, मैं और आपको डिटेल में बता दूंगा। कुल मिला के मैं नहीं चाहता कि आपने अगर जी जान लगा के अगर तैयारी कर रखी है तो कोई ऐसा केस आपके साथ हो जिसकी वजह से आपको दुख हो। मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि संस्थान ने हमेशा बच्चों के लिए ईमानदारी से काम किया, परीक्षा तक काम किया, आगे भी हम करेंगे, लेकिन ऐसी लापरवाही मत करना और अननेसेसरी जो गलत इन्फॉर्मेशन बच्चे देते हैं या जो लोग इसमें शामिल हैं उनसे बच के रहना, अपनी ईमानदारी पे विश्वास करना और आज नहीं तो कल सफलता आदमी को जरूर मिलती है, लेकिन उसी को मिलती है जो संस्कार के साथ पढ़ता है और सरस्वती माँ जो चाहती है कि मेहनत करने पे मैं आपकी ओर जाऊंगा, इस बात की जो पालना करता है, शॉर्टकट का कभी भी ये साथ नहीं देती है। कल आप सभी बच्चे और हमारी टीम के साथ जुड़े, आज दिन भर आप जुड़े रहें तो कल आने वाली हमारी जो टीम है वो भी पूरी एनर्जी के साथ लगी हुई है, पूरे दिन भर से वो मेहनत कर रहे हैं। और आज सुबह आपको मैम ने कहा था कि सर हिंदी में क्वेश्चन है मैम, आप इंग्लिश में भी इनको लेके आओ, तो कल से हमारी जो टीम आ रही है वो आपके पास बाई लैंग्वेज जो है पेपर लेके आ रही है, हिंदी में भी रहेगा और इंग्लिश में भी रहेगा। इसके अलावा आपके कुछ और सजेशन है तो इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके आप लोग जो चाहते हो चार तारीख तक रॉयल इंस्टीट्यूट से, उसके लिए हम रेडी है। आप जो कहोगे और सही रहा तो हम उसकी पालना करेंगे और आपके लिए वो काम करने की पूरी कोशिश करेंगे। आप सबने इतना प्यार इस संस्थान को संस्थान को दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार।